हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आज आपको हम बताएंगे कि लेडीज़ shirt हम किस तरह से रेडी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर फैब्रिक ले लिया हुआ है, इस तरह से मैंने दो फोल्ड में इस, इसको कर रखा है। और यहाँ पर मैंने ए लाइन की कुर्ती बनाने के लिए सिर्फ दो मीटर कपड़ा लिया है। आप दो मीटर में अपनी shirt रेडी कर सकते हैं और वो भी ए लाइन की कुर्ती। तो आप लोग पूरा मेरा वीडियो देखिएगा ताकि आप लोग अच्छे से इस तरह की शर्ट्स को रेडी कर सकें। तो यहाँ पर देखिए मैंने जो कपड़ा टू फोल्ड में करके रखा है, तो यहाँ पर मैंने सोलह इंच लिया है और यहाँ पर हम दो इंच पे एक मार्क कर देंगे। तो ये हमारी बटन पट्टी के लिए हमने मार्क कर लिया है, ठीक है। अब यहाँ पर हम जो मैंने दो इंच का मार्क किया उस तरह से एक स्केल की मदद से हम स्ट्रेट मार्किंग कर देंगे अपनी। और अब हम यहाँ पर अपनी लेंथ का मार्क करेंगे। तो मैंने फोर्टी थ्री इंच अपनी लेंथ रखी है, आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो अब यहाँ पर अपना हम यहाँ शोल्डर्स की मार्किंग करेंगे। तो शोल्डर्स जो हमने दो इंच का कपड़ा लिया हुआ है, जो मार्क किया उसको छोड़ने के बाद हम सात इंच पे एक मार्क कर देंगे। यहाँ पर देखिए हमने सात इंच पे शोल्डर मार्क कर दिया। आर्मोल्स भी हम जितना शोल्डर्स लेते हैं उतना ही आर्मोल्स लेते हैं। तो यहाँ पर हम अपना आर्मोल्स भी सात इंच पे मार्क कर देते हैं। देखिए हमने आर्मोल्स भी मार्क कर लिया हुआ है। अब हम अपना वेस्ट की मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पर तो सबसे पहले ऊपर से हम लेंगे तो वेस्ट कहाँ पर आएगा, तो वेस्ट पे एक हम स्ट्रेट मार्क करेंगे चौदह इंच पे और हिप की मार्किंग करेंगे बाईस इंच पर। तो इस तरह से आपको निशान लगा लेने हैं, मार्किंग कर लेनी है ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा और मेरे चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को ताकि आपको इसी तरह की वीडियोस मिलती रहें। तो अब यहाँ पर मैंने वेस्ट जो लिया है वो साढ़े आठ इंच लिया है, यानी कि आठ पॉइंट पॉइंट पाँच इंच लिया है। तो इस तरह से, और चेस्ट मैंने साढ़े नौ इंच लिया है। तो अब इस तरह से हमको शेप दे देंगे। और जो हमारी ए लाइन की कुर्ती है तो हिप हमारे थोड़े से ज़्यादा रहते हैं ए लाइन की कुर्ती में, तो यहाँ पर हम दस इंच ले लेते हैं। तो ये जो हम हम बना रहे हैं ये मेरा थर्टी टू इंच का चेस्ट है और मेरी थर्टी सिक्स इंच की कमर से हम अपनी अकॉर्डिंग ये बना रहे हैं। तो अगर आपका इतना हो तो यही मेजरमेंट से आप अपनी कटिंग कर सकते हैं। अब यहाँ पर आर्मोल्स के लिए हम हल्की सी गुलाई दे देंगे, ये हमारा आर्मोल्स बन जाएगा। ये एक इंच आप रख के ऐसे मार्क कर लें या हल्की सी ऐसी गुलाई दे दीजिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए हमने मार्किंग कर ली है बहुत ही अच्छे से। अब इसकी कटिंग कर लेते हैं।
तो आपको एक चीज़ बता दें, यहाँ पर हम थोड़े से चाक ओपन रखेंगे और उसमें हम बटन लगाएंगे। तो यहाँ पर हमें कितने चाक ओपन रखने हैं तो आप ये देख लीजिए, इतना तो दो इंच तो हमारा नीचे फोल्ड हो जाएगा, ठीक है। और हल्का सा हम इसमें गोल शेप देंगे तो वो डेढ़ इंच पे लेना है और हल्का सा गोल जैसे मैंने राउंड दिया इस तरह से आपको राउंड देने के बाद और एक आठ इंच पे मार्क कर देंगे जो हमारे यहाँ से चाक ओपन रहेंगे। फिर वहाँ पर हम कांच बटन करेंगे अपनी शर्ट में, जो हमारा चाक का पार्ट होगा वो होगा, आप अच्छे से समझ लीजिए। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो जो हम कटिंग कर रहे हैं तो वो दो इंच का मार्जिन लेते हुए हम यहाँ पर कटिंग करेंगे। तो ये देखिए मैंने एक मार्क कर लिया हुआ है, इसी मार्क पे हम अपनी कटिंग कर देंगे। और आर्मोल्स पे भी हमने देखिए दूसरा मार्क किया हुआ है, उसी पे ही हम अपनी कटिंग करेंगे। ये देखिए हमने अपने फ्रंट वाले पार्ट, दोनों पार्ट कटिंग कर लिए हैं एक साथ। अब हम अपना बैक कटिंग करेंगे। तो बैक कटिंग करने के लिए जो हमने बटन पट्टी ली है तो उसको निकाल कर और बाकी बैक कटिंग कर लेंगे अपने मेजरमेंट के। बस सेम रखना है। यहाँ से इस तरह से आप देखेंगे जो बटन पट्टी वाला जो पार्ट है उसको फोल्ड कर लीजिए या या हल्का सा निकाल दीजिए बाहर को और ऐसे ही रख के कटिंग कर दीजिए स्ट्रेट, ठीक है। अब यहाँ पर अपनी स्लीव्स की कटिंग करेंगे हम। तो स्लीव्स हमारी कैसी बनी है, तो कफ स्लीव्स बननी है, तो हम यहाँ पर पंद्रह इंच की स्लीव्स बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मेरा कपड़ा भी कुछ पंद्रह इंच का आ रहा है और ये कपड़ा स्ट्रेट कर लेते हैं यहाँ से हम। और हमें जो डाउनिंग देनी होती है आर्मोल्स, हम आर्मोल्स की कटिंग करने के लिए हम ढाई इंच पे, साढ़े तीन, सॉरी, साढ़े तीन इंच पे डाउनिंग का एक निशान लगाएंगे, मार्किंग करेंगे। और जो हमारे आर्मोल्स होंगे वो हम आठ इंच के आर्मोल्स लेंगे इस तरह से। और यहाँ से जो हमारा हाफ वाला पार्ट होगा उससे हल्का सा नीचे को डाउन करते रहेंगे और ये हमारे स्लीव्स की कट मार्किंग हो जाएगी। और यहाँ से जो हमारा मोहरी वाला पार्ट होता है जो बाजू का, तो वो हम यहाँ पर लेंगे छः इंच का, तो छः इंच पे रख के इस तरह से मार्क कर देंगे। और, और यहाँ से हल्का सा मार्जिन लेते हुए एक डेढ़ इंच का वहाँ पे भी निशान लगा देंगे और कटिंग कर देते हैं अब हम अपनी स्लीव्स की।
आपको मेरी वीडियो में कुछ भी समझ में नहीं आया तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आपको उसका जवाब देंगे कि कैसे क्या था। और हल्का सा स्लीव्स में दो पार्ट में हम जो हल्की सी गुलाई होती है उसमें एक आधा इंच का मार्क करेंगे, उसकी भी कटिंग कर देंगे। सिर्फ दो पार्ट में करना है, ये फोर है लेयर, आप देख लीजिए, सिर्फ टू लेयर में ही कटिंग करना है जो हमारा फ्रंट में आएगा। अब यहाँ पर जो हमारा कफ बनेगा तो हमारी कफ स्लीव जो है वो बिल्कुल सिंपल ही है, जो कफलिंग वाली स्लीव्स बोलते हैं। तो ये देखिए मैंने पाँच इंच का कपड़ा ले लिया है और इसकी चौड़ाई मैंने पाँच इंच की और लंबाई जो भी है, जो हमारा जो बाजू वाला पार्ट है उतना ही हमने ले लिया है। अब इसको इस तरह से फोल्ड कर कर अपनी स्लीव्स बना लेंगे हम। अब जब सबसे पहले हम इसकी stitching करेंगे तो सबसे पहले क्या हमें बनाना है, सबसे पहले हमें बटन पट्टी को बनाना है। तो सब एक पार्ट को लेंगे, यहाँ पर ऐसे रखना है और इसको फोल्ड कर देना है। जैसे मैं फोल्ड कर रही हूँ उसी तरह से फोल्ड करके आप सिलाई लगा दीजिए यहाँ पर। अब यहाँ से हम इस एक तरफ हमने सिलाई लगा ली। अब हम हल्का सा एक बूट इस तरफ से लगाएंगे, दोनों साइड से हमें अपनी बटन पट्टी बनानी होती है तो दोनों साइड से सिलाई लगती है। आप देख लीजिए कैसे मैं हम लगा रहे हैं, उसी तरह से आपको लगाना है। देखिए मैंने जैसे एक पट्टी तैयार करी उस तरह से मैंने दूसरे पार्ट में भी तैयार कर लिया हुआ है। और अब इसको stitching कर देते हैं एक के ऊपर एक रख के। अगर आपको दोनों पार्ट अलग-अलग चाहिए हो तो काज बटन अगर चाहिए तो काज बटन कर सकते हैं, बट यहाँ पर हम थोड़ा सा जॉइंट कर देंगे। तो इस तरह से मैंने रख के इसको जॉइंट कर लिया हुआ है और आगे का थोड़ा सा खोल दिया। यहाँ पे हम मैं बोट नेक रेडी करूँगी, तो मैंने यहाँ पे बोट नेक की कटिंग कर ली है। अगर आप लोगों को शिप या बोट नेक जो भी बोलते हो तो उसकी कटिंग ना आती हो तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं। अब इसकी मैंने जो कटिंग करा है, एक कपड़ा लूँगी और उसी के बराबर इसकी कटिंग कर लेंगे हम।
मैंने देखिए अंदर वाला पार्ट काट लिया, ठीक है? ये आप देख सकते हैं इसकी गोलाई कट गई। अब हम दो इंच का लेंगे और इस तरह से इसकी जो नेक हमें रेडी करना है उसकी पट्टी कट कर लेंगे। और ये हमारा बहुत ही ईज़िली तरीके से नेक रेडी हो जाता है। ये कुर्ती भी हमारी बहुत ही ईज़िली तरीके से रेडी हो रही है, आप लोग ज़रूर ट्राई करिए इसे। मैंने बैक और फ्रंट दोनों इसी तरह से इसकी पट्टियाँ काट ली हुई हैं। अब नेक को रेडी करेंगे हम लोग। तो यहाँ पर बस देखिए आगे से रखना है फ्रंट से, और दोनों पार्ट जो होंगे वो जो सीधा वाला पार्ट होगा दोनों अंदर को सची हो गए और ऊपर को उल्टे वाले जाएगी सिलाई।
देखिए गाइस, अब हम यहाँ पर से एक सिलाई लगाते हैं तो और इस तरह से हम इसको पलट देंगे, ठीक है।
जैसे मैं बता रही हूँ इस तरह से रखना है और सिलाई लगा देनी है।
तो चलिए मशीन पर चलते हैं, आपको बताएँगे किस तरह से इस पर सिलाई लगेगी। तो यहाँ से देखिए हमने पट्टी को लिया, अपनी एक सिलाई लगा देंगे इस पर। बहुत ही आहिस्ता से सिलाई लगाइएगा क्योंकि हमारा ये नेक है और नेक हमारा बहुत ही अच्छा बनना चाहिए। ज़रा सो भी गलत हुआ तो हमारी सारी कुर्ती की फिनिशिंग और सब कुर्ती हमारी ख़राब हो जाती है। तो यहाँ पर देखिए हमने सिलाई लगा ली। अब हम इस तरह से इसको रखेंगे और फोल्ड कर देंगे और ऊपर से एक सिलाई लगा देंगे फिर से इसके ऊपर। यहाँ पर देखिए मैंने कितनी महीन सी सिलाई लगा दी हो, इस तरह से आपको लगाकर इसे बैठा देना है अपने नेक को। और यहाँ से देखिए हमारी कुर्ती भी हल्की सी ओपन है। मैंने पीछे का भी पार्ट बना लिया इसी तरह से और दोनों शोल्डर्स को जॉइंट कर दिया हुआ है, ठीक है। ये हमारा नेक भी आगे पीछे मतलब फ्रंट और बैक दोनों का बन गया हुआ है। अब हम अपनी साइड वाली सिलाई लगा देते हैं पहले। तो यहाँ से जो हमारी ये साइड वाली सिलाई है, जो फिटिंग की है दोनों तरफ से, दोनों साइड से हम इसको लगा देंगे। ये देखिए अब ये जो चाक वाला पार्ट है, हम बस अपनी मशीन जो है यहीं पर रोक कर सिलाई को पक्का कर देंगे और इसको छोड़ देंगे। और हमारा चाक कैसे बनना है ये आपको बताएंगे हम। ये इस तरह से नॉर्मली बनेगा, बस ऐसे लेना है और एक सिलाई लगा देनी है इस तरह से। और ये वाली पट्टी भी हम ऐसे ही पलट देंगे। ये देखिए यहाँ पर हमने अपनी ये वाली सिलाई लगा ली हुई है चाक वाली और इसके ऊपर ये आ गई है। और ये हमारी ए लाइन की भी कुर्ती है, चाक भी ओपन है। अगर पर यहाँ पर हम काज बटन करके इसको बंद कर देंगे। अब ये हम देखिए मेरी साइड वाली भी सिलाई लग गई है अच्छे से। अब यहाँ पर क्या बची है, हमारी नीचे की सिलाई बची है। और अब इस वाले पार्ट में हम stitching करेंगे। यहाँ पे हमने दो इंच का लिया था ना, तो दो इंच का ही फोल्ड कर देंगे। अब यहाँ पर रख के हम इस ये वाला जो पार्ट है, जो हमारा आगे का पार्ट है, वो हमारा जो है क्या कहते हैं ए लाइन का रहेगा, तो मतलब she cutting होगी। तो she cutting के लिए मैंने तीन इंच लिया, आप देख सकते हैं किस तरह से मैंने लिया है। और इसकी she cutting हम दे देंगे। मैंने आगे फ्रंट वाले पार्ट को लिया है, जब मैंने चाक और आगे की बटन पट्टी बनाने के बाद मैंने she cutting cutting करी है। ये देखिए अब इस तरह से ये हमारा फ्रंट में सी कटिंग हो गई। अब नीचे वाले पार्ट को हम फोल्ड कर दे। अब यहाँ पर हम चलिए मशीन पर आ गए हैं और इसकी सिलाई कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ज़रा सा फोल्ड करेंगे और उस पर सिलाई लगा देंगे। यहाँ पर हम जो नीचे पतली सिलाई लगाते हैं वो डबल फोल्ड करके लगाते हैं। तो पहले एक सिलाई लगाएंगे हम। इसी तरह से हम अपने पूरे पार्ट में सिलाई लगा लेंगे। अब देखिए मैंने एक लगा ली, ठीक है, क्योंकि गोलाई जो हमारी होती है उसमें हमें इस तरह से सिलाई लगानी पड़ती है। अब हम एक फोल्ड और करेंगे और सिलाई लगा देंगे, ठीक है, क्योंकि इस तरह से हमारी बहुत ही फिनिशिंग आ जाती है। तो इसी तरह से हमें सिलाई लगानी चाहिए, जो हमारे गोल आ, मतलब यानी कि she cutting या कुछ भी हो उस तरह से। अब यहाँ पर अपनी स्लीव्स को हम रेडी करेंगे, तो ये भी बहुत ही इजी तरीके से रेडी होंगी। तो आप देखिए, अब यहाँ पर हमने देखिए सीधे वाले पार्ट में इस तरह से जैसे मैंने नेक रेडी किया था, सिलाई लगाई थी, ठीक है, तो उसी तरह से हम यहाँ पर भी एक ऐसे कपड़ा रखना है जैसे मैंने रखा है, ये रखेंगे। अब इसको फोल्ड कर इधर को इधर से लाना है, जो मेरी सिलाई दिख रही हुई है, और उसी के ऊपर फोल्ड करके हमें रख रख देना है।
ये देखिए जो उल्टा वाला पार्ट है उधर से हमने जो ये जो एक स्ट्रिप लगाई है, पट्टी लगाई है, इसको ऊपर को फोल्ड करना है, बट यहाँ पर हम सिलाई नहीं लगाएंगे, ठीक है। इससे हमें ओपन ही रहना है, बस इसको फोल्ड करके हम यहाँ पर छोड़ देंगे, ठीक है। तो इस तरह से अब यहाँ मैंने इसको कर लिया, स्लीव्स के शेप में दे दिया और एक स्टिच सिलाई लगा दी और जितना भी हमारा आर्म होल्स आ रहा था वहीं पे रोक देंगे हम। और यहाँ पर हम अपनी गोल स्लीव्स रेडी करेंगे। तो इसे सीधी करनी है स्लीव्स को, ऐसे लगेंगी ये। ये देखिए इस तरह से हम सीधी स्लीव्स करेंगे और कुर्ती को उल्टा ही रहने देंगे, ठीक है। और इसके अंदर हम डालेंगे आर्म होल्स के अंदर और गोल पकड़कर सिलाई लगा देंगे। जो सिलाई वाला पार्ट हमारा आर्म होल्स का होगा, जो स्लीव्स में होगा, वो दोनों को एक दूसरे के ऊपर रखेंगे। ये देखिए यहाँ पर मैंने अपनी स्लीव्स को जॉइन कर लिया हुआ है। इस तरह की मेरी स्लीव्स रेडी हुई हैं। अब मेरी कुर्ती फाइनली रेडी हो गई है। तो चलिए आपको दिखाते हैं अपनी कुर्ती। ये देखिए मैंने अपनी कुर्ती रेडी कर ली है। अब यहाँ पर मेरा क्या काम बाकी है, यहाँ पर मैं बटन बनाऊंगी। ये देखिए यहाँ पर काज करूँगी और फिर उसके बाद यहाँ पर बटन लगा दूँगी। ये देखिए मैंने इस तरह से बटन लगा दी है आगे की पट्टी में और अपने चाक वाले पार्ट में। ये हमारी कुर्ती रेडी हो गई है।